Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं दांतों के बारे में बता रही हूँ कि दांत के कितने आवरण होते हैं, कितने प्रकार होते हैं, किससे बना होता है। तो दोस्तों, पाचन तंत्र के बारे में एंड ब्लड के बारे में, ब्लड सर्कुलेशन के बारे में, हार्ट के बारे में, इन सभी के बारे में मैं एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के Playlist के अंतर्गत वीडियो बना चुकी हूँ। आप उन सब वीडियोज को एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी की Playlist में जाकर देख सकते हैं। एंड दोस्तों, यदि आप Physicaleducation के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के V S, N V S, T G T, P G T, L T का प्रिपरेशन किसी भी राज्य के कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं। उन सभी वीडियोस को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, सौ से अधिक वीडियोस प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज पर बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना आप मत भूलिएगा। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं दांत के बारे में। जैसा कि दोस्तों, हमारा दांत जो है इसका निर्माण कठोर ऊतक से हुआ है। दांतों के अध्ययन को ओडोंटोलॉजी बोला जाता है। जैसा कि दोस्तों, जो हमारे दांत हैं वह हमारे मुख में यांत्रिक पाचन में सहायक होते हैं। और जो दोस्तों मुख में जो टायलिन एंजाइम होता है, टायलिन एंजाइम जो होता है वह भोजन के रासायनिक पाचन में सहायक होता है। और जो हमारा दांत होता है वह भोजन के यांत्रिक पाचन में सहायक होता है, ये याद रखिएगा। एंड दोस्तों, दांतों के तीन आवरण होते हैं। सबसे बाहरी आवरण को इनेमल कहते हैं, जो शरीर का सबसे कठोर भाग होता है, कैल्शियम एपेटाइट से बना होता है। ठीक है दोस्तों, एंड सबसे बाहरी भाग इनेमल हो गया। उसके बाद इनेमल के नीचे कैल्शियम की एक परत होती है जिसे डेंटाइन कहा जाता है। ठीक है, डेंटाइन कहा जाता है। डेंटाइन जो है कैल्शियम फास्फेट से बना होता है। एंड डेंटाइन के नीचे मज्जा गुहा, रक्त वाहिनियां तथा तंत्रिकाएं पाई जाती हैं। ठीक है, डेंटाइन के नीचे क्या पाया जाता है? मज्जा गुहा यानी ब्लड वेसेल्स पाया जाता है, जिसके अंतर्गत रक्तवाहिनियां तथा तंत्रिकाएं पाई जाती है। तो हमने क्या जाना, दांतों के तीन परत होते हैं। सबसे ऊपरी आवरण को हम कहते हैं इनेमल, जो कैल्शियम एपेटाइट से बना होता है, शरीर का सबसे कठोर भाग होता है। कई बार क्वेश्चन ये पूछा जा चुका है कि शरीर का सबसे कठोर भाग इनेमल। फिर इनेमल के नीचे वाले परत जो होता है वो डेंटाइन कहलाता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। डेंटाइन जो होता है वह कैल्शियम फास्फेट का बना होता है। और डेंटाइन के भी नीचे मज्जा गुहा होता है, जहाँ पे रक्तवाहिनियां होती है, हमारी तंत्रिकाएं होती हैं, जिससे हमको दांत पे जो ठंडा गर्म का प्रभाव होता है वो हमको नजर आता है, महसूस होता है इस रक्त वाहिनियों और तंत्रिकाओं के कारण। अब हम जानेंगे दोस्तों दांत के कितने प्रकार होते हैं।
जैसा कि दोस्तों जो दांत होता है, मनुष्य एक विषमदंती प्राणी है जिसमें बत्तीस दांत होते हैं, यानी कि सभी दांत एक समान नहीं होते हैं, इसलिए विषमदंती कहा जाता है। और मनुष्य में चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं। Incisor, canine, premolar, molar. Incisor जो होता है, सामने के जो दांत होते हैं, चार ऊपर चार नीचे, यानी कुल आठ दांत होते हैं। इंसीजर जो काटने का काम करता है। एंड दूसरा है केनाइन। केनाइन जो है वो इंसीजर के दोनों तरफ होते हैं, जो दो ऊपर दो नीचे, यानी कुल चार होते हैं। ये चीरने व फाड़ने के काम आते हैं। एंड तीसरा है प्रीमोरल, यानी ये चार ऊपर और चार नीचे होते हैं, यानी कुल आठ होते हैं, भोजन को कुचलने के काम आते हैं। एंड मोरल जो होते हैं वो छह होते हैं, छह ऊपर और छह नीचे, यानी भोजन को चबाने का कार्य करते हैं। यानी कि दोस्तों इसको आप केवल एक तरफ का याद कर लीजिए, चार दो चार छः, चार दो चार छः, यानी चार इंसीजर तो चार चार आठ हो जाएगा, और दो कैनाइन तो दो दो चार हो जाएगा ऊपर नीचे, और प्री मोरल जो है वह चार हो जाएगा, जो ऊपर नीचे मिला करके आठ हो जाएगा, एंड मोरल छः हो जाएगा, जो ऊपर नीचे मिला करके बारह हो जाएगा। यानी चार दो चार छः याद कर लीजिए, इंसीजर, केनाइन, प्रीमोरल, मोरल, चार दो चार छः, ठीक है। उसे दो का गुणा कर देंगे तो आपका दोनों तरफ का निकल जाएगा। जैसे चार दो चार छः, इंसीजर, केनाइन, प्रीमोरल, मोरल, कुल सोलह हुए, सोलह दूना बत्तीस, कुल बत्तीस दांत हो गए, ठीक है। दोस्तों जैसा कि मनुष्यों में बारह दांत ऐसे होते हैं जो स्थायी होते हैं, जो जीवन में सिर्फ एक बार निकलते हैं, तथा बीस दांत अस्थायी होते हैं जो जीवन में दो बार निकलते हैं। तो दूध के दांत जो होते हैं बीस, वो अस्थायी दांत होते हैं जो दोबारा से उगते हैं टूटने के बाद। और बारह दांत ऐसे होते हैं जो स्थायी होते हैं, जो जीवन में सिर्फ एक बार निकलते हैं। जैसा कि दोस्तों विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम दांतों का अध्ययन करते हैं उसको ओडोंटोलॉजी कहा जाता है। जैसे कि दोस्तों दांतों के लिए सबसे क्षति, सबसे ज्यादा नुकसान कौन पहुंचाता है, तो फ्लोरीन।
तो दोस्तों ये हमने जाना दांतों के बारे में। दांतों से जितना क्वेश्चन पूछा जा सकता है इसी के अंदर से पूछा जाएगा, इससे बाहर नहीं पूछा जाएगा। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों। और जितने भी टॉपिक हैं सबको स्टेप बाय स्टेप मैं पूरा करूँगी। तो फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।